Hello friends, good evening, welcome back to my channel Rubi Recipe and Vlogs में आप सबका स्वागत है। आज फिर से रूबी आप सबके सामने हाजिर है और आज हम अपना ब्लॉग्स नहीं ला रहे हैं, बस सिर्फ एक रेसिपी है। रेसिपी मतलब मेरा pav bhaji का है। तो चलिए आज हम आप सबों के साथ pav bhaji की रेसिपी शेयर करते हैं। और जो मतलब करके आप बनाएँगे ना तो मतलब रेस्टोरेंट भी इसके सामने फेल है, रेस्टोरेंट वाले भी कहेंगे वाह क्या टेस्ट है। तो, तो चलिए आज हम pav bhaji बनाते हैं और बहुत जल्दी और बहुत ही टेस्टी, बहुत बहुत आसान रेसिपी है। तो चलिए चलते हैं तक, तो चलिए let's go.
Pav bhaji तो आपने कई बार कई जगह शादी पार्टी रेस्टोरेंट में खाए होंगे, पर एक बार मेरी बताई हुई तरीके से बनाइए और खाइए, उसके बाद कहिएगा वाह वाह क्या pav bhaji का टेस्ट है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं pav bhaji. देखने में जितना लजीज लग रहा है खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा। और सब्जियां यहाँ पे कोई नाप तौल के लेने की कोई ज़रूरत नहीं। और मेरे घर में आज जितनी भी सब्जियां उपलब्ध हैं हम सब कुछ लिए। यहाँ पर हम एक फूल गोभी लिए हैं जिसका हम फूल काट दिए हैं, और यहाँ पे चार हम गाजर ले लिए हैं, उसको भी हम छोटा-छोटा पीस में काट दिए। एक शिमला लिए हैं उसको भी काटे हैं, और थोड़ा सा बंद गोभी बचा था उसको भी लिए। चार आलू है उसको भी काट दिए। यहाँ दो प्याज लिए जिसको हम बारीक चॉप कर दिए हैं। तीन टमाटर है, इसको हम अच्छी तरह से पीस लेंगे मिक्सी में। और यहाँ पर हम एक कटोरी से कुछ कम और हाफ से ज़्यादा मटर लिए हुए हैं। और यहाँ पर हम आप चाहें तो फ्रोज़न मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मगर पर अभी बाज़ार में ना ताज़ी ताज़ी हरी मटर मिल रही है तो हम ताज़ा मटर ही यूज किए हैं। और यहाँ पर हम प्रेशर कुकर चढ़ा दिए हैं, चढ़ा के मेरा गर्म हो गया, इसमें हम डेढ़ चम्मच घी डाल दिए हैं। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, पसंद आए तो इसे लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और इससे पहले शायद ही ये टिप कोई शेयर किया होगा कि इसको फ्राई करके भी बनाया जा सकता है भाजी को। सभी लोग, ज़्यादातर लोग इसको डायरेक्ट उबाल ही देते हैं, पर यहाँ पर हम घी में इसको फ्राई करें, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और घी मेरा जब पक गया तो इसमें हम एक कच्चा मिर्च डाले हैं, थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा हींग का छौंका डाल करके जो गोभी हम काट के रखे तो सारा गोभी इसमें डाल दिए हैं। और इसको थोड़ा सा एक मिनट फ्राई कर लेंगे। उसके बाद इसमें हम गाजर, बाकी जितनी भी मेरी सब्जियां हैं ना सब हम एक एक करके इसमें डाल देंगे और डाल करके सबको करीब पाँच से सात मिनट फ्राई करेंगे। उसके बाद यहाँ पे मतलब घी से जो भी बनता है तो घी से बनने का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। इसलिए मतलब pav bhaji तो अक्सर आप देखे होंगे या खाए भी होंगे, इसको ना डायरेक्ट उबाल दिया जाता था, लेकिन हम यहाँ पे पहले इसको फ्राई किए हैं, वो भी घी से किए हैं, ताकि मेरा pav bhaji सबसे अलग और बहुत ही टेस्टी बने में, इसलिए हम इस, इस तरीके से बना रहे हैं।
तो चलिए मेरी सारी सब्जियाँ फ्राई हो गई हैं। अब जो ये बंद गोभी है इसको भी हम डाल देते हैं, क्योंकि ये बहुत जल्दी गल जाता है, इसलिए इसको बहुत कम फ्राई करेंगे। और अच्छी तरह से इसको कम से कम पाँच से सात मिनट ज़रूर फ्राई कर लें। और यहाँ पर हम ना थोड़ा सा नमक, आधा चम्मच नमक डाल रहे हैं, बाकी नमक हम उधार में रख लेंगे। और आधा चम्मच हम यहाँ पे हल्दी पाउडर डाल रहे हैं। नमक हल्दी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे सारी सब्जियाँ में। उसके बाद यहाँ पे हम दो चम्मच pav bhaji मसाला डाल दे रहे हैं। और अब बारी है मटर डालने की। उस यहाँ जो मेरी आज की ताज़ी ताज़ी जो मटर है ना, कितना खिला खिला लग रहा है मटर दिखने में। सबको डाल करके अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम जिसे चाय पीते हैं उसे हम एक कप यहाँ पे पानी का यूज कर रहे हैं, क्योंकि कुछ सब्जियाँ तो ऐसे भी पानी छोड़ ही देता है और हमें यहाँ पे बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाना है pav bhaji, इसलिए हम यहाँ एक ही कप पानी का यूज कर रहे हैं। उसके बाद हम यहाँ पे कुकर पैक कर देंगे और करीब पाँच से छः सीटी आने तक इसको हम गैस पे ही रहने देंगे। और अब जब मेरा ये सीटी यहाँ ख़त्म हो गया हो तो फिर इसको हम खोल लेंगे। और चलिए खोल लेते हैं अब मैं। तो देखिए कितनी अच्छी तरह से मेरी सारी सब्जियाँ यहाँ गल गई है। इसको हम निकाल करके भी आपको दिखाते हैं। देखिए सारी सब्जियाँ अच्छी तरह से गल गई है, पर फिर भी यहाँ पे हमको मैसर का यूज करना पड़ेगा और इससे नहीं होगा, इसलिए यहाँ पर हम मैसर का यूज करते हैं। और मैसर का यूज करके सारी सब्जियों को अच्छी तरह से मैश कर लेते हैं। उसके बाद फिर फ्राई करेंगे। आपको कहीं ये देख करके लग रहा होगा कि रूबी आप कितना सारा pav bhaji बना रहे हैं, तो हाँ, हम बहुत ज़्यादा pav bhaji बना रहे हैं, क्योंकि मेरे घर में मेरे बच्चे को, मेरे हस्बैंड को बहुत ज़्यादा पसंद है। ये अभी हम रात में बना रहे हैं, ये रात में भी खाएंगे और कल सुबह नाश्ते में भी खाएंगे और ये ऑफिस भी ले जाएंगे, तो इसलिए हम यहाँ पे कुछ ज़्यादा ही pav bhaji बना रहे हैं। और यहाँ पर हम ना एक कढ़ाई चढ़ा दें। कढ़ाई अब जब भी मतलब ऐसा कुछ बनाए तो यहाँ पे मोटे तलवे की ही कढ़ाई यूज करें। और अब मेरा यहाँ कढ़ाई भी गर्म हो गया और कढ़ाई में तेल भी, जो तेल डाले थे वो भी गर्म हो गया। और हल्का सा इसमें हम नाम मात्र का जीरा डाल दिए हैं और डाल करके सारा प्याज डाल दिए। और प्याज को तब तक फ्राई करें जब तक ये सुनहरा नहीं हो जाए, क्योंकि सुनहरा होने से खुशबू बहुत ही अच्छा आएगा। और देखिए मेरा यहाँ प्याज सुनहरा हो गया है। और अब इसमें हम डेढ़ चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट डाल देंगे। अगर आप चाहें तो यहाँ पे बारीक चॉप करके भी लहसुन और अदरक का पेस्ट डाल सकते, लहसुन और अदरक डाल सकते थे, मगर हम यहाँ पे इसका पेस्ट बना के डालें, क्योंकि यहाँ जो हम भाजी बना रहे हैं वहाँ तो मेरी सारी सब्जियाँ मैश की हुई है, इसलिए हम यहाँ पे पेस्ट का यूज किए हैं।
और इसको भी अच्छी तरह से इसको फ्राई होने दें। और जब ये मेरा अच्छी तरह से फ्राई हो जाएगा, मतलब ये पूरी गोल्डन ब्राउन हो जाना चाहिए कलर इसका। और देखिए यहाँ मेरा गोल्डन ब्राउन हो गया है। और अब ये बहुत इंपॉर्टेंट टिप है, यहाँ पे हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाले हैं और दो चम्मच हम यहाँ लाल मिर्च का पाउडर डाले हैं। और जब ये फ्राई हो जाए तो इसमें हम ये जो टमाटर का प्यूरी बना करके रखे ना, ये प्यूरी इसमें हम डाल देंगे। अब आपको लग रहा होगा कि हम यहाँ पर कच्चे मिर्च का नहीं यूज किए हैं। अगर हम कच्चे मिर्च और लाल मिर्च का दोनों का अगर यूज करते ना ज़्यादा, तो भाजी मेरे बहुत ज़्यादा तीता हो जाता और मेरे बच्चे दोनों नहीं खा पाते। इसलिए हम यहाँ पे सिर्फ लाल मिर्च का, वो भी लाल मिर्च का हम इसलिए यूज किए हैं क्योंकि ताकि इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। क्योंकि मार्केट में जब बनता है ना तो वहाँ पे फूड कलर का यूज होता है, मगर हम लोग घर में बना रहे हैं तो ऐसा नहीं। और देखिए इसको अच्छी तरह से फ्राई करना है। और जब मतलब तेल भी छोड़ दे तब मसाला मेरा अच्छी तरह से फ्राई हो जाए। इसको कम से कम पाँच से सात मिनट तो इसको फ्राई करने में लग ही जाता है मसाला को। उसके बाद आप इसमें ना ये जो pav bhaji मसाला है ना, ये इसमें डाल दीजिए। हम यहाँ पे इतनी सारी भाजी के लिए हम दस रुपया का एवरेस्ट का pav bhaji मसाला यूज किए। आप चाहें तो और अपनी pav bhaji मसाला का क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं, मगर इतना ही मेरे लिए। और देखिए मेरा तेल भी छोड़ने लगा है, मसाला भी अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। ये इसकी खुशबू मेरे अगल-बगल अड़ोसी पड़ोसी के घर में भी पहुँच गया है। तो इतना तो आपको फ्राई मतलब करना ही है कि इसमें सारा तेल जो है ऊपर आ जाए और मस्त कलर भी बहुत ही अच्छा हो जाए। और अब यहाँ पर हम आधा गिलास पानी का यूज कर रहे हैं। आपको लग रहा होगा कि पानी तो कोई भी नहीं डालता है, पानी जब डालना हो तो हम भाजी डालने के बाद ही डालेंगे। नहीं, अगर हम ऐसे डालेंगे ना तो इसमें पानी का कच्चापन आ जाएगा। इसलिए हम अभी मसाला में ही पानी डाल रहे हैं, जिससे पानी भी अच्छी तरह से उबल जाए। और पानी जब मेरा पक जाएगा तो इसका कच्चापन भी ख़त्म हो जाएगा। और देखिए पानी डालने के बाद और कलर कितना खिल करके आ रहा, तेल सारा मेरा ऊपर हो गया है। आपको लग रहा होगा कि हम तेल का यहाँ बहुत ज़्यादा यूज किए हैं, नहीं ऐसा नहीं, अभी मेरी इसमें भाजी भी जानी बाकी है ना। जब हम इसमें भाजी डाल देंगे तो भा, भाजी यहाँ पे तेल एब्जॉर्ब कर लेंगे और फिर तेल अधिक नहीं लगेगा। और यहाँ पर आप गैस का फ्लेम जो है ना सो हाई ही रखें और हाई फ्लेम में ही इसको भी भाजी को पकाएँ। और देखिए यहाँ पे कलर कितना अच्छा आ गया है। पता है मार्केट में, रेस्टोरेंट में, जहाँ पे भी ढाबा में जो भी है वो लोग फूड कलर का यूज करते हैं, जो हमारे सेहत के लिए बिल्कुल ही फ़ायदेमंद नहीं है, हर तरह से वो नुकसानदायक है। इसलिए यहाँ पर हम किसी तरह का कोई कलर का यूज नहीं किए। और बिना कलर का यूज किए हुए देखिए भाजी कितना मतलब कलर कितना खिल करके आ रहा। और हम जो यहाँ पे नमक बकाया रखे थे ना, वो नमक भी इसमें हम डाल देंगे ताकि दोनों का बैलेंस बन जाए। और हम नमक इतना भी नहीं डालेंगे क्योंकि अभी हमको इसमें बटर भी यूज करना, और बटर में ऐसे भी थोड़ा सा नम, नमकीन ही होता है बटर। और डाल करके, और अब बारी है इसमें बटर डालने की। बटर के बिना तो pav bhaji अधूरा है, इसलिए यहाँ पे हम बटर डाल दे रहे हैं। और बटर डाल करके इसमें हम धनिया पत्ता डाल देंगे और इसकी खुशबू कहीं और मतलब चली जाए, इससे पहले इसको आप कवर कर दीजिए। और चलिए अब बनाते हैं पाव। पाव को अब हम सेक लेते हैं। इसके लिए हम एक नॉन स्टिक का तवा लिए हैं। तवा मेरा गर्म हो गया तो इसमें हम थोड़ा सा बटर यूज किए हैं। बटर डालें, बटर के बिना तो पाव सीख ही नहीं सकता है। तो यहाँ पे हम बटर मेरा अच्छी तरह से मेल्ट हो गया है और यहाँ पर हम ना चिली फ्लेक्स का भी यूज किए हैं। तो मेरे पास यहाँ आप चाहें तो इसके जगह धनिया पत्ता भी डाल सकते हैं, थोड़ा सा अगर चाहें तो भाजी भी डाल सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे चिली फ्लेक्स का यूज किए हैं। चिली फ्लेक्स भी मेरा बटर में पक जाएगा ना तो और भी टेस्टी होगा। घर में किसी चीज़ को बनाने में मेहनत तो लगता ही है, थोड़ा मेहनत अधिक ही लगता है, मगर हमारे सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसलिए थोड़ा मेहनत करके अपनी सेहत का ख्याल ज़रूर रखिए। इसलिए इसीलिए हम तो ज़्यादातर प्रेफर घर के ही चीज़ों को ही करते हैं। यहाँ पे हम थोड़ा सा बटर का और भी यूज किए हैं, क्योंकि हमको तो दोनों साइड बटर डालना था, तो हम दोनों साइड डाल करके बहुत अच्छी तरह से इसको हम और इसको हम उलट पुलट करके अच्छी तरह से सेक लेंगे। और चलिए तो हम पहले पाव सेक लेते हैं। कितना मतलब बहुत ही अच्छा लग रहा है हमें तो देख करके बार बार अब मेरे बच्चे को कंट्रोल नहीं हो रहा, बनने से पहले वो पूछ रहे मम्मा तैयार हुआ तैयार हुआ। तो चलिए अब मेरा पाव भी सिक गया है और अब इसको हम सर्व करते हैं। तो pav bhaji को सर्व करने के लिए हम यहाँ पे एक प्लेट ले लिए हैं और प्लेट में हम ये गर्मा गर्मा भाजी डाल रहे हैं और भाजी डाल करके इसमें हम पाव डाल देंगे। और pav bhaji का शान ही नींबू होता है, नींबू के बिना pav bhaji बिल्कुल ही अधूरा है। और यहाँ पे हम नींबू की कुछ बूंदें भी डाल रहे हैं और आप चाहें तो इसके साथ कच्चा प्याज, टमाटर और भी आपको अगर जो पसंद है आप ज़रूर इसको लीजिए। और हम यहाँ पे धनिया पत्ता और बटर का भी यूज करेंगे। धनिया पत्ता से गार्निश करेंगे और बटर इसमें हम और भी। और अब मेरा यहाँ प्लेट भी लग के तैयार हो गया। अब हम अपने पूरे परिवार के साथ pav bhaji का लुत्फ़ उठाते हैं। और आप मेरे वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए।